हाई गाईज इस जून एंड जुलाई 2024 में बहुत सारे स्मार्टफोन आने वाले लेकिन लोग जादा एक्साइड़ेट है आईकू, जीना एंड टर्बो को लेकर क्योंकि ये एक गेमिंग सेंटरी स्मार्टफोन तो रहे गई साथ में यहाँ पर डिस्प्ले बेस्ट दिये जाएंगे, कैमरास बेस्ट रहने वाला है इवन लॉंग लास्टिंग बैटरी भी ये फोन के साथ मिले वाले और ये फोन को काफ़ी एग्रेसी प्राइस पोइंट पर बदाए जारे कि ये फोन एक पर्फोमिन सेंट्रिक वाला फोन रहने वाला है जहाँ पर स्नाप ड्रेगन एटेज जिन 3 वाले प्रोसेजर को यूज किया गया है जिसकी एन्टी दुबेंच पर स्कोर 1.7 मिलियन से भी उपर चला जाता है इवन यहाँ पर एक डेडिकेटेड टर्बो चिप को भी एड़ गया गया है जो कि अउनली ग्राफिक को ही मैनेज करेगा यानि कि प्रोसेजर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया इससे क्या होगा कि हार्ट वर्क भी प्रोसेजर एजी वे में कर पाएगा स्टोरेज टैप के साथ आने वाल है यानि कि इजली रैम रॉम को भी यह काफी फास्टली तरीके से मैनेज कर पाएगा साथ ही यहाँ पर 6000 इमिज की बड़ी सी बैटरी मिलने वाली है यानि कि चार्जिंग इससे को लेकर कोई भी प्रोब्लम नहीं आने वाल है बट इस फोन के साथ वहसा हमें नहीं देखने को मिला है यहाँ पर डूल कैमरे का सिरप दिया गया है जहाँ पर 50 मेगा पिक्सल की प्रैमरी सुटर वी तो आई है जो कि सोनी एल वाईटी 600 वाले सिंटर को सपोर्ट करता है जो कि क्लियर्टी अच्छा खासा दे देगा 4K and 60fps को सपोर्ट करता है and 8 मेगा पिक्सल की अल्टरा वाइड इंगल यहाँ पर मिलने वाल है साथ यह फ्रेंट पे 16 मेगा पिक्सल की सिंटर पुंचल वाली सिल्फी भी दी जाएगी तो कैमरा भी यह फोन का बेस्ट होगा डिस्प्ले की दरफ आते है तो 6.78 इंचेस की 1.5K रिजुलिशन के साथ एक OLED फ्लाइट डिस्प्ले यहाँ पर हमें देखने को मिलने बाल है और यह डिस्प्ले 120 Hz के रिफ्रेशेट को सपोर्ट करेगा बाकि यह डिस्प्ले 4500 निट्स की पिक ब्राइटन को सपोर्ट करने वाल है यानि कि ओड्डोर पे भी डिस्प्ले काफियत तक ब्राइट होगा और कंटेंट वाचिंग को लेकर 10 बीट कलर सेचुरेशन SDR 10 प्लस जैसे फीचर को भी सपोर्ट करने वाल है यानि कि नेचुरल कंटेंड वाचिंग का मज़ा भी डिस्प्ले के साथ ले पाऊगे बाकि अदर स्पैक्स को लेकर भी यहाँ पे कॉम्परमाइज नहीं किया गया यहाँ पे डुवल इस्ट्री स्पीकर मिलने वाल है इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंड का सपोर्ट दिया जाएगा और सभी सिंसर्स यहाँ पर रहने वाले और ओट अप दी बॉक्स यह फोन इंडरवाइट 14 के साथ लाँच हिया जाएगा तो कुल मिलाकर यह कुछ फीचर्स रहने वाले अब बात करें कि यह फोन कब तक इंडिया पर लाँच हिया जाएगा किस प्राइस पॉन पर लाँच हिया जाएगा चलिए यह सब जानते हैं तो यह फोन 30,000 के प्राइस पॉन पर बदाय जा रहे है कि इंडियान मार्केट में आने वाला है अब तक कोई भी टीजेज वगरे नहीं आया यानि कि यह जून के महिने में यह फोन नहीं लाँच होगा तो हो सकता है जुलाई के एंड या अगस्त के स्टार्टिंग तेकि यह फोन हमें इंडियान मार्केट में देखने को मिले उससे पहले IQ के दरब से एक और न्यू स्मार्टफोन आ जाएगा उसके बाद फिर IQ Z9 टर्बो को इंडियन मार्केट में लाँच किया जाएगा फीचर्स काफी तगड़े दिये गए तो यह फोन को लेकर दो से धाई महिने भी वेट किया जा सकता है तो यह थे गईज IQ Z9 टर्बो से जोड़े काफी सारे डिटेल्स तो आज क्या ये वड़ आप से पसंद आए होगा पसंद आए तो लाइक करना कमेंड करना प्रे दोस्तों को साथ सेर करना और मिलते गईज अगले अंग फ्रेस ब्लो के साथ तब तके लिए बावाई एंड टेक कियर